हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज की जो रीडिंग है ये हम कर रहे हैं, देखेंगे कि आपके जो पार्टनर है वो आज शाम को क्या फील कर रहे थे आपके लिए। शाम की रीडिंग है, सो स्पेशल रीडिंग है, ज़रूर देखिए और पूरी रीडिंग देखिए। तो आपके पार्टनर, चूँकि हर किसी के पार्टनर होते हैं, हम खुद होते हैं कि सुबह से लेके भीड़े रहते हैं, शाम को थोड़ा टाइम मिलता है, जो हम जब हम अपने दोस्तों से बातें करते हैं या हम थोड़ा अकेलेपन में रहना पसंद करते हैं, है ना, तो वही हम शाम की एनर्जी को चेक करेंगे कि आपके पार्टनर किस एनर्जी में थे आज की शाम, क्या फील कर रहे थे आपके लिए, ठीक है। सो वो चीज़ें हम देखने वाले हैं। तो चलिए करते हैं रीडिंग को स्टार्ट बिना समय गवाए। और ध्यान रखिएगा कि ये रीडिंग जनरल रीडिंग है, कलेक्टिव है, टाइमलेस रीडिंग है और सबके लिए है, जेंडर स्पेसिफिक रीडिंग नहीं है, हर कोई ये रीडिंग देख सकता है। ओके, कांटेक्ट में हो, नो कांटेक्ट में हो, कोई मैटर नहीं करता, हर किसी के लिए है ये रीडिंग। ओके, सो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके पार्टनर किस एनर्जी में रहे। डिवाइन हमें गाइड करें। Okay, intuition, okay, memories of love, okay, heart chakra, solitude, okay, okay, ठीक है। हम्म, पूरे कार्ड्स निकाल के तब बात करती हूँ मैं। <laughs> ओके, सो पूरे हो गए हमारे cards. Bottom of the deck देखते हैं। पावर, पावर की एनर्जी है, पावर। हम्म, आपके पार्टनर के अंदर एक तो चीज़ मैं देख पा रही हूँ, इनके अंदर बदलाव आ रहा है, ये पर्सन के अंदर बदलाव आ रहा है। ये पर्सन ऐसे है ना कि मेरे अनुसार से तुम क्यों नहीं चलती हो, क्यों नहीं चलते हो, मैं राइट हूँ, ठीक है, मैं राइट डिसीज़न लेना जानता हूँ या जानती हूँ, ठीक, तुम्हें सही तरीके से डिसीज़न लेना नहीं आएगा अपनी लाइफ का। आपके पार्टनर का मानना ऐसा है, आपके पार्टनर की फीलिंग्स ऐसी हैं, इमोशंस ऐसे हैं, ठीक है। मुझे ये भी फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में जो भी है, है ना, आपके पार्टनर ना मुझे ओवर पॉजेसिव दिख रहे हैं, ओवर पॉजेसिव। और आपके पार्टनर के अंदर मैं ये भी देख पा रही हूँ कि ये पर्सन थोड़े कन्फ्यूज़न में भी रहते हैं, कंफ्यूजिंग पर्सनालिटी है इनकी, कन्फ्यूज़न में रहना इनकी आदत है, कन्फ्यूज़न में रहते हैं ये पर्सन। अक्सर क्या होता है कि इंसान कंफ्यूज हो जाता है और कन्फ्यूज़न में होने की वजह से प्रॉब्लम का सामना करना पड़ता है इंसान को। वही चीज़ें मुझे फील हो रही हैं कि यस, आपके पार्टनर के अंदर वो कन्फ्यूज़न है, कंफ्यूजिंग एनर्जी है, कंफ्यूज हो रहे हैं आपके पार्टनर। कन्फ्यूज़न में रहने की वजह से ये पर्सन कोई डिसीज़न नहीं ले पा रहे हैं। आज भी शाम ये पर्सन पूरे दिन आपके बारे में सोचते रहें, सोचते रहें और जब आई बारी कॉल करने की, मैसेज करने की, ये पर्सन तो पूरी तरीके से मतलब, मतलब एक होता है ना कि डिस्टर्ब हो गए कि अरे यार अब मैं क्या करूं। लाइफ इनकी बड़ी मतलब प्रॉब्लमेटिक है, लाइफ इनकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक है, बहुत ज़्यादा। ये पर्सन का दिख रहा है कि इस पर्सन को अकेलापन भी बहुत ज़्यादा फील हो रहा है, ये पर्सन को काफ़ी अकेलापन फील हो रहा है। ये पर्सन कहे तो इनको ऐसा लगता है कि कुछ कर्मा है, कुछ है कनेक्शन, कुछ कर्मा तो है हम दोनों के बीच का, कोई कर्मा तो ज़रूर है जो कि हम दोनों को झेलना पड़ रहा है या हम दोनों को रहना पड़ रहा है, हम दोनों को एक दूसरे को फील करना पड़ रहा है। ठीक है, सो कर्मा, कर्मा यहाँ पे दिख रहा है मुझे। आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना बहुत ज़्यादा ऑब्स्टिकल्स है, बहुत ज़्यादा चैलेंजेस है, बहुत ज़्यादा इश्यूज़ हैं। ठीक है, मुझे ये भी फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर को मैं देख पा रही हूँ कि यस, आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी ज़्यादा जो है पॉजिटिव फील करते हैं। ठीक है, ये पर्सन के अंदर मुझे देख रहा है कि यस, आपके पार्टनर के अंदर मुझे काफ़ी पॉजिटिविटी फील हो रही है, ये पर्सन मुझे काफ़ी पॉजिटिव वे में दिख रहे हैं। साथ ही साथ मुझे ये भी फील हो रहा है कि आपके पार्टनर कहीं ना कहीं आपसे पास्ट लाइफ का कोई कनेक्शन है उसको रीड करते हुए दिख रहे हैं। यानी कि आज शाम ये पर्सन के अंदर ये हो रहा है कि कुछ तो है, कुछ तो गड़बड़ है, है ना। तो ये कुछ तो गड़बड़ है को निकालने के लिए पर्सन गूगल कर रहे हैं, है ना, देख रहे हैं कि क्या कनेक्शन है, soulmate कनेक्शन है, कार्मिक है, ट्विन फ्लेम है, कौन सा कनेक्शन है। अचानक से इनके सामने आती हुई चीज़ें दिख रही हैं, अचानक से इनके सामने कोई जो है soulmate के कुछ जो है वर्ड्स आते हुए दिख रहे हैं, कुछ ट्विन फ्लेम के चीज़ें आती हुई दिख रही हैं, जिसको ये पर्सन बड़े इंटरेस्ट के साथ रीड, रीड करते हुए दिखाई दे रहे हैं।
देख रहे हो यहाँ पे सॉलिट्यूड, एकदम से रीड कर रहे है ये पर्सन कि क्या है क्या है, है ना। जानने की चाहत इनके अंदर बहुत ज़्यादा हो रही है कि हाँ क्या है आखिर, ये कनेक्शन है कौन सा। आपके पार्टनर अपनी इंट्यूशंस की भी सुन रहे हैं, यानी कि इनको लगता है ना कि मुझे कुछ डिवाइन आंसर देने की कोशिश कर रहे हैं, कुछ बताने की कोशिश कर रहे हैं जिसको शायद मैं सुन नहीं पा रहा या सुन नहीं पा रही हूँ, ठीक है, तो मुझे उसको सुनना चाहिए। आपके पार्टनर अपनी इंट्यूशंस को फोकस करते हुए दिखाई दे रहे हैं, अपने इंट्यूशन पे फोकस करते हुए दिखाई दे रहे हैं और दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर अपनी मन की बातें सुनते हुए दिख रहे हैं, अपने दिल की बातें सुनते हुए दिख रहे हैं। और मुझे ये भी फील होता है कि यस आपके पार्टनर जो है ना, आपके पार्टनर का मुझे दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर आपको लेकर के काफ़ी पॉजिटिव हैं, काफ़ी पॉजिटिव वे में जो है आगे बढ़ते हुए दिख रहे हैं और अपने दिल की बातें, अपने मन की बातें सुन रहे हैं कि इनका दिल क्या कह रहा है। ये जो भी चीज़ें हो रही हैं, नंबर फोर फोर की एनर्जी आ रही है। यस आपके पार्टनर के ऊपर राहु की एनर्जी भी दिख रही है। राहु की वजह से बहुत सारी कुछ चीज़ें दिख रही हैं डिस्टर्ब। यस आपके पार्टनर की अगर कुंडली देखोगे तो इनका राहु अभी ख़राब दशा में है, सही दशा नहीं चल रही है राहु की। ऐसे राहु तो है ही, सब कोई डरता है राहु से, है ना, बट राहु डरने वाली चीज़ नहीं है। <laughs> सो, मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है कि यस आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना लाइफ थोड़ी सी डिस्टर्ब हो गई है। लाइफ थोड़ा सा कहते हैं ना कि जैसे कि कंट्रोल में आ जाना, तो वो भी दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर के अंदर मुझे दिख रहा है कि आपके पार्टनर काफ़ी कंफ्यूजन में है, कंफ्यूजन इनकी ख़त्म नहीं हो रही है। साथ ही साथ इनका हार्ट चक्रा ब्लॉक है, जिसकी वजह से लव लाइफ में ब्लॉकेजेस अनेक तरीके से, अनेक प्रकार से आते रहेंगे। आपके पार्टनर आपके साथ खुश महसूस ज़रूर करते हैं। ये पर्सन पुरानी यादें महसूस कर रहे हैं, पुरानी बातें जो हैं आज शाम को बैठ करके याद करते हुए दिख रहे हैं, जैसे कि पुराने यादों में कहीं गलियों में है ना घूमना, है ना, तो वो दिख रहा है मुझे। आपके पार्टनर कहीं आपको मिस करते हुए दिख रहे हैं, कहीं आपको अपने दिल से है ना याद करते हुए दिख रहे हैं। और मुझे ये भी फील होता है कि यस आपके पार्टनर अपने दिल में है ना आपके लिए जो जगह बना के रखी है वाकई में काफ़ी अलग है। आपके पार्टनर आपसे बहुत प्यार करते हैं, बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, ठीक है। ये पर्सन के अंदर मुझे दिख रहा है कि ये पर्सन को प्यार वाली फीलिंग्स, प्यार वाले इमोशंस, प्यार वाले एक जो कहते हैं ना कि प्यार है तो है, ठीक है, प्यार है तो है, प्यार नहीं है तो कुछ भी नहीं है, ठीक है। कहते हैं ना वो गाना है ना, तू जो नहीं है तो कुछ भी नहीं है, है ना। तो वही एनर्जी दिख रही है मुझे। आप है तो इनकी ज़िंदगी में सब है, नहीं है तो कुछ नहीं है। ये पर्सन बहुत प्यार करते हैं आपसे, बहुत ज़्यादा, ठीक है। ये पर्सन चाहे थर्ड पार्टी इनके साथ हो तो कोई कोई मतलब नहीं है, थर्ड पार्टी से कोई मतलब नहीं है इनको। प्यार तो आपसे है, थर्ड पार्टी से कैसा रिश्ता, थर्ड पार्टी से क्या मतलब, थर्ड पार्टी से कोई मतलब नहीं है आपके पार्टनर को, कोई भी मतलब नहीं है। मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है कि डेस्टिनी यहाँ पे क्लियर कार्ड बता रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच की एनर्जी दिख रही है। डेस्टिनी का कार्ड एकदम से डेस्टिनी मुझे दिख रहा है कि यस, है ना, दोनों का संबंध जुड़ना चाहिए, दोनों का साथ होना चाहिए, एक दूसरे का साथ होना चाहिए। आपके पार्टनर को लग रहा है कि ये ओल्ड रिलेशनशिप है, बहुत ज़्यादा पुराना, बहुत ही ज़्यादा पुराना, जिसको शायद मुझे मेरी किस्मत में मिला है फिर से आजमाने के लिए या इसके साथ जाने के लिए। ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी हैं कि यस, इनको जो है ना डिवाइन बता रहे हैं कि ये तुम्हारा पुराना लवर या तुम्हारा पुराना साथी है, है ना, पुराने जन्म का, पिछले जन्म का, है ना। तो ये पर्सन की फीलिंग्स ऐसी आ रही हैं कि हाँ, मुझे इसके ऊपर ट्रस्ट करना चाहिए, मुझे उसके ऊपर देखना चाहिए, मुझे उसके उसकी बातों को सुनना चाहिए, मुझे उसके उसकी हर एक बात को जो है सुनना चाहिए। आपके पार्टनर के अंदर आ रहा है कि हाँ, मुझे उसकी बातें सुननी है, मुझे उसकी बातें सुननी है, थोड़ी बहुत ही सही लेकिन उसकी बातें मुझे सुननी चाहिए, है ना। आपके पार्टनर का मन कह रहा है, आपके पार्टनर का दिल कह रहा है कि थोड़ा सा थम के चलो, धीरे चलो, सेफ चलो, ठीक है। ये पर्सन इसीलिए अपनी जो है एनर्जी को यहाँ पे दिखा रहे हैं। ये पर्सन दिख रहे हैं कि हाँ, मैं अपने सोच को डेवलप कर रहा हूँ, मैं अपने आप को आगे लेके आना चाहता हूँ, लेकिन ये पर्सन अभी आपको पीठ दिखा रहे होंगे। अगर अभी आप इनसे बात करने की कोशिश करोगे ना, ये पर्सन आपसे बात नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये पर्सन दिखाना चाहते हैं कि अरे मैं कहाँ इंटरेस्टेड हूँ तुम्हारे में, मैं कोई इंटरेस्टेड नहीं हूँ तुम्हारे में, ठीक है। सो ये जो पर्सन है ये कहते हुए दिख रहे हैं, ये पर्सन कहते हुए दिख रहे हैं, ये पर्सन काफ़ी ज़्यादा कहते हुए दिख रहे हैं, बहुत ज़्यादा। मुझे यहाँ पे सॉलिट्यूड की एनर्जी आई है, सॉलिट्यूड की एनर्जी काफ़ी क्लियर दिख रही है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में वो एनर्जी दिख रही है जहाँ पे मुझे फील होता है कि यस, सॉलिट्यूड, सॉलिट्यूड की एनर्जी काफ़ी ज़्यादा दिख रही है मुझे। काफ़ी जो एक कहते हैं ना कि अंधेरा अब आ गया है, अब अंधेरे से बाहर कैसे निकलें, तो वो दिया चाहिए और वो दिया तो आप हो, वो लाइट तो आप हो ना इनकी ज़िंदगी में। सो यहाँ पे स्पिरिचुअल यूनियन का कार्ड यहाँ पे आया है और ये क्लियर बता रहा है कि हाँ, आप दोनों के बीच में जो है ना रिलेशनशिप होने चाहिए, रिलेशनशिप को आगे बढ़ना चाहिए और आप दोनों का यूनियन तो होगा।
है ना। आप दोनों का यूनियन होगा और जल्दी होगा, ठीक है। जल्दी ही दिख रहा है कि आप दोनों का यूनियन भी होगा, आप दोनों एक दूसरे के करीब भी आएंगे, आप दोनों को एक दूसरे से कोई अलग नहीं कर पाएगा, कोई भी अलग नहीं कर पाएगा, किसी में इतनी हिम्मत ही नहीं है कि कोई अलग कर पाए, है ना। ये एनर्जी मुझे फील हो रही है आपके पार्टनर के अंदर। आपके पार्टनर के अंदर दिख रहा है कि यस, आपके पार्टनर को एकदम से एकदम से यहाँ पे आना ही है, आना ही पड़ेगा आपके पार्टनर को। आपके पार्टनर के पास कोई और चारा ही नहीं बचा है। जिस तरीके से ये पर्सन आपके लिए पैशन दिखा रहे हैं, जिस तरीके से पैशनेट हो रहे हैं ना, काफ़ी अलग है, ठीक है। काफ़ी पैशनेट हैं आपके लिए, काफ़ी पैशन है आपके लिए। पैशनेट होना तो इनकी एनर्जी में दिख रहा है क्लियर कि हाँ मुझे पैशन फील होता है तुम्हारे लिए। ये पर्सन दिख रहा है कि हाँ ये पर्सन को एक स्पेशल कनेक्शन फील होता है, एक स्पेशल रीयूनियन फील होता है, ठीक। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस आपके पार्टनर जो है आपको देख रहे हैं कि यस आप बहुत अच्छे पर्सन हो, बहुत ज़्यादा पॉजिटिव पर्सन हो, बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी के साथ जो है आपका रिलेशनशिप बन सकता है इनके साथ। लेकिन उसके लिए क्या क्या होना होगा, फोकस करना होगा, फोकस करना होगा, आपके पार्टनर को फोकस करना होगा। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस आपके सपने तो बहुत देख रहे हैं ये पर्सन, बहुत सपने देख रहे हैं आपके, बहुत हसीन हसीन सपने देख रहे हैं, ठीक है, बहुत हसीन हसीन सपने देख रहे हैं आपके पार्टनर। ये एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियर दिख रही है। ओके, डिवाइन हमें गाइड करे। अब मैं आपके लिए कार्ड्स निकाल रही हूँ, ठीक है, मैं आपके लिए कार्ड्स निकाल रही हूँ। फाइव ऑफ स्वॉर्ड्स, बहुत परेशान हो आप, है ना, फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा हो रही है, सर में दर्द काफ़ी ज़्यादा हो रही है आजकल, आपके सर में दर्द आजकल ज़्यादा रह रही है और पुरानी बातें आपको बहुत परेशान कर रही हैं। क्या होगा क्या नहीं होगा, फ्यूचर को लेकर के फ्रस्ट्रेशन है आपके अंदर, फ्यूचर को लेकर के बहुत फ्रस्ट्रेशन है, फ्यूचर को लेकर के क्या होगा क्या नहीं होगा, कैसे होगा, आगे बढ़ पाएंगे हम दोनों की नहीं बढ़ पाएंगे, ये भी आपको बहुत टेंशन सता रहा है। आपका लग रहा है कि जैसे कि ये पर्सन जो है ना आपको पूरी तरीके से बर्बाद करके चला गया, ये आपको इंसल्ट भी किया है ना, इसने इंसल्ट भी किया आपके घर वालों के सामने, है ना, या लोगों के सामने इंसल्ट तो बहुत ज़्यादा हुआ है और आपने बर्दाश्त किया है। और अब जो है आपको जजमेंट चाहिए, अब आपको जजमेंट चाहिए कि मुझे जजमेंट दो ईश्वर, है ना, ईश्वर मेरे साथ तो गलत हुआ है ना, तो वो तो मुझे जजमेंट चाहिए। तो यहाँ पे दिख रहा है कि आपके अंदर वो जजमेंट की एनर्जी दिख रही है मुझे, आपको जजमेंट चाहिए, जजमेंट तो ज़रूरी है, जजमेंट तो बनता है, है ना, तो वो दिख रहा है मुझे, आपको जजमेंट चाहिए।
फ्रस्ट्रेशन बहुत ज़्यादा है आपको, बहुत ज़्यादा। नींद नहीं आ रही है आपको, है ना, नींद नहीं आ रही है आपको, सोच सोच करके नींद नहीं आ रही है आपको। सिर्फ और सिर्फ जजमेंट चाहिए। यहाँ पे फिर से जजमेंट की एनर्जी। आपको कुछ नहीं चाहिए इस पर्सन से, आपको जजमेंट चाहिए। इस पर्सन के साथ आपको रियूनियन नहीं चाहिए, जजमेंट मिले आपको। आपके साथ जो किया गया है वो गलत किया गया है, बहुत गलत किया गया है, और इसी बात की सज़ा आपको देनी है अपने पार्टनर को, है ना। तो यस, आपको कुछ नहीं चाहिए इनसे, इन इनसे आपको जजमेंट चाहिए, जजमेंट। मुझे बस जजमेंट दे दो, जजमेंट दे दो, बस बात ख़त्म, ठीक है। सो वो एनर्जी मुझे काफ़ी क्लियर दिख रही है, काफ़ी क्लियरली दिख रहा है मुझे। जजमेंट तो देना पड़ेगा। यहाँ पे दिख रहा है कि आप बहुत प्रे करते हुए दिख रहे हो, बहुत प्रे कर रहे हो, और ऐसा लगता है कि जैसे कि अब आपको अपने जीवन का मकसद बस एक ही है कि मुझे अब अपनी लाइफ में आगे बढ़ना है, इस पर्सन का इंतज़ार नहीं करना है। अब आपको धीरे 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 करके जो है ना आपको आगे बढ़ना है, क्योंकि इस पर्सन को आपने हर तरीके से खुश रखा, लेकिन आपके पर्सन ने आपको खुश नहीं रखा, आपको पेन दिया, है ना। तो अब दिख रहा है कि अब जो है ना अब आपकी बारी है, अब जो है पैशन आपको दिखाना है अपने वर्क के प्रति, अपनी जॉब के प्रति, है ना, फोकस करना है अपने करियर के प्रति, ठीक है। यहाँ पे मुझे यही फील हो रहा है, यही दिख रहा है मुझे। टावर की एनर्जी है, यस, टावर की एनर्जी। आप जब से अपने पार्टनर से सेपरेशन में गए हो, है ना, आपको ऐसा लगता है कि क्यों हुआ ये मेरे साथ, है ना। आप आप भी खुश नहीं हो, है ना, आपके पार्टनर भी खुश नहीं है तो आप भी खुश नहीं हो। मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है। और अचानक से जो चीज़ें हुई हैं ना, ये बहुत प्रॉब्लम दे रही हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम दे रही हैं। ऐसा लगता है कि जैसे कि अब जो है ना लाइफ में इतने ज़्यादा इतने ज़्यादा चेंजेस आए हैं, इतने ज़्यादा चेंजेस की मतलब उसकी कोई हद नहीं है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि तकलीफ़, दर्द बहुत ज़्यादा है, बहुत पेन है, ठीक है। मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस, बहुत पेन है और बहुत पेन के साथ जो है ये पर्सन आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। मुझे यहाँ पे दिख रहा है कि आप, आप कहीं ना कहीं बहुत तकलीफ़ झेल रहे हो और यही सोच रहे हो कि आपका ये कर्मा है, आपका कर्मा शायद ख़राब है, इसकी वजह से आपको इतना फेस करना पड़ा है, वरना आपको भी ये सब फेस करने की तो ज़रूरत ही नहीं थी। Eight of pentacles, number eight eight, एकदम से बहुत मेहनत कर रहे हो आप भी अपने जॉब में, अपने करियर में फोकस करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। आगे बढ़ने की कोशिशें लगातार हैं, लगातार हैं, एकदम से लगातार कोशिशें हो रही हैं।
ठीक है, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, कोशिशें नाकामयाब हो रही हैं, ठीक है। बहुत मेहनत कर रहे हो आप, बहुत मेहनत, और अपने करियर में फोकस ज़्यादा कर रहे हो, अपने आप को बिज़ी ज़्यादा रख रहे हो, क्योंकि आप नहीं चाहते हो कि ये पर्सन जो है ना, मतलब इस पर्सन के ऊपर ध्यान जाए आपका। बहुत बिज़ी रखने की कोशिश कर रहे हो अपने आप को। ऑफिस का काम भी घर पे, सिर्फ इसलिए कि मुझे उसकी याद ना आए, मुझे टेंशन ना हो, है ना, सिर्फ इसके लिए। द स्टार, दोनों ही एक दूसरे का ख्वाब देख रहे हो, दोनों ही एक दूसरे का ख्वाब देख रहे हो। वो ख्वाब देख रहा है कि आप आओगे और आप ख्वाब देख रहे हो कि वो आएगा। तो इंतज़ार दोनों तरफ है और दोनों तरफ का एक ही चीज़ दिख रहा है मुझे कि बिज़ी रहो, <laughs> बिज़ी रहो, ठीक है। बिज़ी रहोगे तो दिमाग इधर उधर नहीं भटकेगा और आ, काम भी होगा और इसके ऊपर से ध्यान भी भटका रहेगा, ठीक है। तो यस, मुझे यहाँ पे ये दिख रहा है कि यस, आपको बस एक ही इलाज दिख रहा है कि भाई बिज़ी रहो और कुछ नहीं, ठीक है, बिज़ी रहो और कुछ नहीं चाहिए। सो यहाँ पे मुझे ये फील हो रहा है कि यस, आपको अपने पार्टनर के साथ रहना है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ये भी फील हो रहा है कि यस, आपने होप रखी है, बस होप रखी है, सक्सेसफुल होना चाहते हो, सोच रहे हो कि इस रिलेशनशिप में कुछ बातें आगे बढ़नी चाहिए, क्योंकि ब्लॉकेजेस बहुत देख लिया आपने, बहुत गैपिंग देख ली, बहुत सेपरेशन देख लिया, सेपरेट रह करके देख लिया, लेकिन फिर भी इस पर्सन के अंदर चेंजेस नहीं आए, है ना। इस पर्सन के अंदर चेंजेस नहीं आए। इस पर्सन के तरफ जो है ना, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि मतलब आपके पार्टनर बहुत टेंशन में दिख रहा है मुझे, और आप भी टेंशन में दिख रहे हो। लॉस आपको भी फील हो रहा है, लॉस तो आपको भी फील हो रहा है, आपको भी लग रहा है कि अरे यार सोचा क्या था और हुआ क्या, कैसे होंगी चीज़ें। सोचते हैं कुछ हो कुछ और जाता है और लाइफ यहाँ पे स्टक हो जाती है। सो यस, मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है। टू ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी, टू ऑफ स्वॉर्ड्स की एनर्जी, मुझे यहाँ पे यही दिख रहा है कि यस, आपके और आपके पार्टनर के बीच में देखिए आप क्रॉस रोड पे खड़े हो, आपको समझ में नहीं आ रहा है कि आपको क्या करना चाहिए अभी फ़िलहाल, क्या डिसीज़न लेना चाहिए। मन तो दोनों तरफ जा रहा है, एक तरफ मन कह रहा है कि इंतज़ार कर लो, दूसरी तरफ मन कर रहा है कि नहीं यार इंतज़ार करने का कोई फ़ायदा नहीं है, इसकी तरफ इंतज़ार नहीं करना चाहिए मुझे और आगे बढ़ जाना चाहिए। ये एक तरफ एक मन कह रहा है और दूसरा मन कह रहा है कि इंतज़ार कर लो। यही चीज़ें हो रही हैं आपके साथ और लाइफ में आप यही स्टक हो जा रहे हो कि अरे यार मैं क्या करूँ, क्या करूँ, मैं क्या करूँ। थोड़ा सा आप बहुत परेशान दिखाई दे रहे हो मुझे, बहुत परेशान। टेन ऑफ कप्स की एनर्जी, मुझे ये भी फील होता है कि आपके और आपके पार्टनर के बीच में ना वो टेन ऑफ कप्स का कार्ड मुझे ऐसा दिखता है जैसे कि आपके पार्टनर को आपके साथ रिलेशनशिप में है ना आना तो पड़ेगा, ठीक है। ऐसा भी लगता है कि आपके पार्टनर को तो आना पड़ेगा, क्योंकि मतलब आप उनको फैमिली मानते हो और फैमिली की तरह ही उनको ट्रीट भी करते हो। आपने उनसे मुझे लगता है कि किसी किसी ने गुपचुप तरीके से शादी भी कर ली है, ठीक है, लेकिन रहते नहीं हैं। बट मुझे यहाँ पे ये फील हो रहा है कि यस आपने अपनी फैमिली बना ली है अपने पार्टनर के साथ। ऐसा लगता है मुझे कि आप दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते हो, ऐसी भी वाइब है आपकी। क्यों? क्योंकि एक तरीके से एज अ फैमिली का देखो सिक्स ऑफ पेंटिकल्स है ना, फैमिली की मैं बातें कर रही हूँ ना, एकदम से दिख रहा है कि आप अपने पार्टनर को लेकर के काफ़ी पॉजिटिव हो रहे हो। यस, टेम्परेंस, आप भी चाहते हो कि रियूनियन हो जाए। अब जो है ना रियूनियन तो होना ही चाहिए, रियूनियन हो जाना चाहिए। रियूनियन होगा तभी तो आ, आगे बढ़ेंगी ना बातें। रियूनियन नहीं होगा तो आ, कैसे होगा, ठीक है। ठीक, आप मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है कि आप कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हो। ये पर्सन अगर आते हैं आपकी लाइफ में कॉम्प्रोमाइज़ करने, तो यस आप कॉम्प्रोमाइज़ करने को तैयार हो, बहुत अच्छे तरीके से तैयार हो, रेडी हो पूरी तरीके से कि हाँ ठीक है मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँगा या कर लूँगी, ठीक है। यहाँ की एनर्जी बताती है कि कॉम्प्रोमाइज़ ही एक सही रास्ता है यहाँ पे, ठीक। और आप तैयार हो कि चलो ठीक है मैं कॉम्प्रोमाइज़ कर लूँगी, ठीक है। मुझे यहाँ पे यही फील हो रहा है कि यस आप रेडी हो, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपके कार्ड्स में। चलिए आप लोग के लिए गाइडेंस के लिए कार्ड निकाल देती हूँ कि क्या गाइडेंस यूनिवर्स देना चाहते हैं आपको, डिवाइन हमें क्या गाइडेंस देंगे, एंजल्स क्या गाइडेंस देंगे मेरे व्यूवर्स को, प्लीज़ हमें गाइड करें, क्या गाइडेंस देना चाहेंगे आप। आप येस नो में क्वेश्चन भी पूछ सकते हैं, इस दौरान से आपको आंसर मिल जाएगा, हो सकता है। लिसन योर इंट्यूशन, आपको अपने इंट्यूशन की सुननी चाहिए, ठीक है। आपको अपनी इंट्यूशन की सुननी चाहिए और उसी के अनुसार से आपको चलना है। और मैंने कहा था ना यस नो का क्वेश्चन पूछ लो, सो क्वेश्चन है यस, सॉरी आंसर है यस, ठीक है। लास्ट कार्ड निकालती हूँ। सो यहाँ पे है यू आर रेडी, सो आप तैयार हो कुछ करने का, जो आपने सोचा है ना, जो सोचा है ना करने का, उसके लिए जो है ना तैयार रहो। और जो भी मुश्किल आती है ना, आप अपने एंजल से पूछ सकते हो, आप अपने इंट्यूशंस पे जो है भरोसा कीजिए और लाइफ में आगे बढ़िए। यही कार्ड्स बता रहे हैं आपके, ठीक है। सो ओवरऑल रीडिंग में यही दिख रहा है मुझे आपके कार्ड्स की एनर्जी के अनुसार से, ठीक है। सो चलिए करते हैं रीडिंग को यहीं पे ख़त्म और मिलेंगे अब हम आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में। आई होप रीडिंग आपके साथ रेजोनेट की होगी। और अगर आप मुझसे पर्सनल tarot reading लेना चाहते हैं तो स्क्रीन पे नंबर दिख रहा है, स्क्रीन पे नंबर नहीं दिख रहा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा नंबर मिल जाएगा आपको, वहाँ से आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। tarot card reading या कुंडली रीडिंग, एस्ट्रोलॉजी के अनुसार से अगर रीडिंग करवाना चाहते हैं तो भी करवा सकते हैं आप, ठीक है। तो यस, आप मुझसे tarot card reading के अलावा न्यूमरोलॉजी करवा सकते हैं, tarot card reading के अलावा कुंडली रीडिंग करवा सकते हैं, ठीक है आप। और आप करवा सकते हैं कैंडल वैक्स रीडिंग भी, ठीक है, रून्स रीडिंग, बहुत सारी रीडिंग्स होती हैं, ठीक है। तो जिसके अनुसार से आपको जो सही लगता है आप करवा सकते हैं, ठीक है। चार्जेस आपको बता दिए जाएंगे। हर रीडिंग, हर रीडिंग जो होती है वो चार्जेबल होती है, आपकी पर्सनल रीडिंग चार्जेबल होती है, ठीक है। तो यस, अगर आप लेना चाहते हैं तो ज़रूर कांटेक्ट कीजिए। मिलते हैं फिर आपसे दोबारा किसी और रीडिंग में, तब तक के लिए bye bye and take care.